नमस्कार दोस्तों, cse lectures by Suraj में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे स्कीमा के बारे में। स्कीमा क्या है और उसे कैसे डिफाइन करते हैं। सबसे पहले अगर हम स्कीमा की बात करें तो क्या होता है, वो स्कीमा होता है लॉजिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डाटाबेस। मतलब डाटाबेस में जो फाइल पड़ी है आपकी, जो भी डाटा पड़ा है उसका लॉजिकल रिप्रेजेंटेशन कैसा है, ठीक है। तो पहली बात तो जो डाटा पड़ा है वो आपका एक्चुअल हार्ड ड्राइव या सर्वर पे स्टोर करते हैं, ठीक है। वो एक्चुअल हार्ड ड्राइव या जैसे ये हार्ड ड्राइव है, ठीक है, तो जो डाटा पड़ा है वो एक्चुअल हार्ड ड्राइव या सर्वर पे स्टोर करते हैं। वहाँ पे डाटा फिजिकली रिप्रेजेंट है, ठीक है, और उसका फिजिकल रिप्रेजेंटेशन कुछ और है, जैसे फाइल्स की फॉर्म में है इसका फिजिकल रिप्रेजेंटेशन, ठीक है, डाटा फाइल्स की फॉर्म में पड़ा है, ठीक है, यहाँ पे हार्ड, ये हार्डवेयर या हार्ड ड्राइव या सर्वर पे, ओके। बट जो लॉजिकल रिप्रेजेंटेशन है डाटा का वो कुछ और है। जैसे कि अगर मैं आर डी बी एम एस की बात करूं, जैसे अगर मैं आर डी बी एम एस की बात करूं तो आर डी बी एम एस में हम डाटा को टेबल या रिलेशन की फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। आर डी बी एम एस में हम डा-, डाटा को फिजिकली टेबल या रिलेशन की फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं, ओके। जैसे अगर मैं ई आर मॉडल की बात करूं, ई आर मॉडल ये आगे हम अभी डिटेल में पढ़ेंगे, अभी मैं बस आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। जैसे ई आर मॉडल की बात करें हम, ई आर मॉडल में बोलूँ स्टूडेंट मेरे पास, सबसे पहले ई आर मॉडल में करते क्या हैं, जो एंटिटी है उसके बीच में रिलेशनशिप डिफाइन करते हैं। कोई दो एंटिटी है उसके बीच में मुझे रिलेशनशिप डिफाइन करना हो कि इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन है, तो मैं ई आर मॉडल के हेल्प से करूँगा। मान लीजिए स्टूडेंट एक एंटिटी है, स्टूडेंट एक एंटिटी है, तो मुझे उसका स्कीमा डिज़ाइन करना है। तो स्टूडेंट के अंदर क्या क्या एट्रीब्यूट्स होंगे, क्या क्या डाल सकता हूँ मैं। एक स्टूडेंट का रोल नंबर हो गया, ठीक है, नेम हो गया और एड्रेस हो गया, और भी बहुत कुछ डाल सकता हूँ, मैं जस्ट एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ। और सेम लिया मैंने एक कोर्स, कोर्स के अंदर क्या क्या डाल सकता हूँ मैं, कोर्स के अंदर डाल, डाल सकता हूँ मैं कोर्स आईडी, कोर्स आईडी डाल सकता हूँ, कोर्स नेम डाल सकता हूँ और कोर्स, कोर्स ड्यूरेशन डाल सकता हूँ, ठीक है। तो ई आर ई आर मॉडल में हम इन दोनों एंटिटी के बीच रिलेशनशिप डिफाइन करेंगे कि स्टूडेंट और कोर्स में क्या रिलेशन है। ओके, तो जो ये सारे हैं, ये सारे मिलके स्ट्रक्चर बनाते हैं। हम किसी भी एंटिटी को लेके उसका स्ट्रक्चर डिज़ाइन कर सकते हैं, ठीक है। जैसे स्टूडेंट का लेके हमने ये डिज़ाइन कर दिया, वह किसी भी एंटिटी को लेके हम उसका स्ट्रक्चर डिज़ाइन कर सकते हैं। ये कुछ नहीं है, ये एक्चुअली लॉजिकल रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है, डाटाबेस का। हार्ड ड्राइव में तो एक्चुअल में डाटा टेबल की फॉर्म में स्टोर नहीं है, क्योंकि वहाँ तो फाइल्स की फॉर्म में स्टोर है, लेकिन ये लॉजिकल रिप्रेजेंट हम टेबल की फॉर्म में करेंगे, ठीक है। हार्ड ड्राइव में क्योंकि आपका फाइल्स के फॉर्म में, बट dbms में जो है यूज़र जो डाटा को टेबल की फॉर्म में एक्सेस करेगा और मैनेज करेगा उसे, और हार्ड ड्राइव से कोई लेना देना नहीं है कि वहाँ पे डाटा कैसे स्टोर है, बट जो यूज़र एक्सेस करेगा dbms में वो किससे कैसे करेगा, टेबल की फॉर्म में एक्सेस करेगा डाटा, ठीक है, और टेबल की फॉर्म में मैनेज करेगा। इतना समझ आ गया आपको स्कीमा का कि स्कीमा होता क्या है, ठीक है। हम स्कीमा से डाटा को लॉजिकली रिप्रेजेंट करते तो हैं, बट जब जब हमें उस एक्चु उसे एक्चुअल में इम्प्लीमेंट करना हो, उस डाटा को एक्चुअल में इम्प्लीमेंट करना हो, तो हम किसकी हेल्प से करते हैं, एसक्यूएल, ठीक है, स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज, ठीक है। स्कीमा में हम डाटा को लॉजिकली रिप्रेजेंट करते हैं, पता है, बट जब हमें उसे एक्चुअल में इम्प्लीमेंट करना हो तो हम एसक्यूएल की हेल्प से करते हैं। लाइक जैसे हम रोल, अगर इसकी बात करें इसकी बात करें तो रोल नंबर इंटीजर में हो जाएगा, नेम आपका करेक्टर में हो जाएगा। मीन हम सबको कोड कर सकते हैं, ठीक है, हम सबको कोड कर सकते हैं कि रोल नंबर मुझे इंटीजर में लेना है, नेम मुझे करेक्टर में लेना है, ठीक है, तो हम सबको कोड कर सकते हैं। और इस पे एसक्यूएल में इन सब के लिए स्पेशली लैंग्वेजेस हैं, जैसे DDL, data definition language, ठीक है, एसक्यूएल में इन सब के लिए specially data definition language D D L, ठीक है। इसमें कुछ कमांड्स आती हैं लाइक क्रिएट, अल्टर, ड्रॉप, ठीक है, तो इन सब की हेल्प से हम जो है उसको इम्प्लीमेंट करते हैं। क्रिएट, अल्टर, ड्रॉप, ये सब हम हम आगे वाली वीडियो में देखेंगे जब लैंग्वेजेस में आएंगे, ठीक है, कि डाटाबेस में लैंग्वेजेस डीडीएल होती है, डीएमएल होती है और भी एक दो लैंग्वेज होती है, हम सब देखेंगे। अभी के लिए आप बस इतना समझ लिया। अगर हमें एक्चुअल में इम्प्लीमेंट करना है तो हम एसक्यूएल की हेल्प से करते हैं। पेपर में तो आप ये बना के आएंगे, जो ये टेबल बना के आएंगे, लेकिन अगर आपको प्रैक्टिकल करना है तो आप एसक्यूएल की हेल्प से उसको करेंगे, ठीक है। तो होप आपको समझ आ गया होगा कि स्कीमा क्या होता है और कैसे डिफाइन करते हैं इसको। स्कीमा लॉजिकल रिप्रेजेंटेशन होता है और कुछ नहीं होता है। डाटाबेस का, डाटा का लॉजिकल रिप्रेजेंटेशन, और लॉजिकल रिप्रेजेंटेशन किस फॉर्म में होता है? टेबल की फॉर्म में। ओके, आप एग्ज़ाम में ये टेबल की फॉर्म में ही बना के आएंगे, आपको अगर कभी स्कीमा डिफाइन करना होगा तो। बट आप एक्चुअल में इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं स्कीमा को तो आप उसको एसक्यूएल की हेल्प से करते हैं। ओके, तो धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।